Students, welcome to my YouTube channel. और आज हम करेंगे क्लास 10 की मैथमेटिक्स की वर्कशीट नंबर 34, जो आपकी 21 September की वर्कशीट है। इसके अंदर आज हम करने वाले हैं ट्रिग्नोमेट्री में problems based on trigonometric ratio 30 degree, 45 degree and 60 degree. आपको कुछ ऐसे क्वेश्चंस दिए जाएंगे जिनके अंदर आपने जो आपको ट्रिग्नोमेट्रिक टेबल पिछले हम में हमने डिस्कस किया वो यूज़ करना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको साइन दिया हुआ है, कॉस दिया हुआ है, टेंजेंट दिया हुआ है, 30 डिग्री, 45 डिग्री और 60 डिग्री, यही वैल्यूज़ जो है वो आपने यूज़ करनी है, ठीक है। तो सबसे पहले तो आपने इसको फिलअप करना है, ये जहाँ पे आपको ब्लैंक्स दिए हुए हैं। तो साइन 60 डिग्री जब आप निकालोगे तो वो बन जाएगा, देखो साइन क्या होता है, sine square theta plus cos square theta 1 होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे हम निकालेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे देखो साइन 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, तो 60 डिग्री पे वापस 30 डिग्री आ जाता है साइन का, तो 1/2 बन गया ये, ठीक है, ये 1/2 बन गया। अब कॉस निकालना है तो साइन बटा कॉस करेंगे तो ये कितना आएगा, 1, cos tan 45 degree is 1 and tan 60 degree क्या बनेगा, under root three by two divided by one by two, one by two से वन बाई टू यानी कि टू से टू गया, बच गया क्या, अंडर रूट थ्री। तो ये आपने इसको कंप्लीट कर लेना। उसके बाद में एग्जाम्पल नंबर 1 है, evaluate sine 60 degree multiply cos 30 degree plus sine 30 degree cos 60 degree. तो साइन 60 डिग्री कितना है, under root three by two put किया, कॉस 30 डिग्री कितना है, अंडर रूट थ्री बाई टू, वहीं पे साइन 30 डिग्री कितना है, वन बाई टू, और कॉस 60 डिग्री कितना है, वन बाई टू। वैल्यूज पुट की, अंडर रूट थ्री को अंडर रूट थ्री से मल्टीप्लाई करते हो थ्री बन जाता है, two into two is four, one into one one रहा, टू इंटू टू फोर, तो three by four plus one by four, four by four, answer क्या आ गया, 1 आ गया हमारा, ठीक है। Next moving on to the example number 2, एक आपको ट्रायंगल दिया हुआ है ए बी सी, जिसके अंदर बी एंगल 90 डिग्री है, ए बी आपको 5 सेंटीमीटर दिया है, ए सी भी आपको 30 डिग्री दिया है। आपने लेंथ निकालनी है बी सी और ए सी की। तो नॉर्मल देखो जो हमें दिया है ना उसके हिसाब से देखा करो, परपेंडिकुलर दिया हुआ है तो परपेंडिकुलर जब हम पंडित बद्री प्रसाद लिखते हैं, ठीक है, तो परपेंडिकुलर दो में आता है, या तो साइन में आता है या हमारा टेंजेंट में आता है। तो चाहे आप साइन निकाल लो यहाँ पे, चाहे आप टेंजेंट निकाल लो, तो परपेंडिकुलर हमें दिया हुआ है। साइन 30 डिग्री भी आप ले सकते हो, टेन 30 डिग्री भी आप इसको ले सकते हो, एंगल हमें दिया हुआ है। तो इन्होंने निकाला टेन ए बी बटा बी सी आएगा, परपेंडिकुलर अपॉन बेस आएगा, तो ए बी बटा बी सी क्या हो गया, tan C, tan 30 degree one by under root three, और ए बी हमें 5 दिया तो five by B C is equal to one by under root three, तो बी सी किसके इक्वल आ गया, five by under root three. अब साइन सी निकाला, साइन सी निकालेंगे तो क्या आएगा हमारे पास, ए सी आ जाएगा, क्योंकि यहाँ से हाइपोटेन्यूज निकल जाएगा। पहले हमने बेस परपेंडिकुलर दिया था, बेस निकाल लिया, चाहे आप पहले परपेंडिकुलर दिया तो हाइपोटेन्यूज निकाल लो, फिर टेन सी निकाल लो, चाहे पहले टेन सी निकाल के फिर साइन सी निकाल लो, ठीक है। तो आपका आंसर आ गया 10 centimetre. Next moving on to the एग्जाम्पल नंबर थ्री, आपको tan A plus B under root three दिया है, tan A minus B one by under root three दिया है। जो आपका थीटा है वो जीरो डिग्री से, यानी कि ए प्लस बी जो है वो जीरो डिग्री से लेकर नाइन्टी डिग्री के बीच में लाई करता है, जीरो से बड़ा है, नाइन्टी से छोटा है, ठीक है। तो ए प्लस बी आपको कितना दिया हुआ है, अंडर रूट थ्री, और अंडर रूट थ्री अभी हमने निकाला था कितना होता है, टेन सिक्सटी डिग्री, ठीक है। तो हमने लिख दिया वो बराबर हो गया टेन सिक्सटी डिग्री के। तो ए प्लस बी, अब टेन से टेन कैंसिल हो गया, तो ए प्लस बी किसके इक्वल आ गया, सिक्सटी डिग्री के। दूसरा टेन ए माइनस बी किसके इक्वल है, one by under root three, तो टेन थर्टी कितना है, one by under root three. तो इस one by under root three की जगह पे हमने लिख दिया टेन थर्टी डिग्री, ये टेन से ये टेन कैंसिल हो गया, ए माइनस बी किसके इक्वल आया, थर्टी डिग्री के। तो इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू दोनों को ऐड करो, ऐड करोगे आपके पास जो है एक की वैल्यू आ जाएगी ए की, वो आपने पुट कर देनी है किसी भी एक इक्वेशन में, तो वहाँ से आपके पास बी की वैल्यू निकल जाएगी। तो ए आएगा फोर्टी फाइव डिग्री और बी आएगा आपका fifteen degree. Next moving on to the example number four, sine thirty degree plus tan forty five degree minus cosecant sixty degree divided by secant thirty degree plus cos thirty degree plus cotangent forty five degree. कुछ नहीं करना, ट्रिग्नोमेट्री का टेबल उठाना है, वैल्यूज पुट करनी है और उनको थोड़ा सा रिजॉल्व करना है, आपके पास आंसर आ जाएगा। जहां तक सॉल्व कर सकते हो करके रख लेना, बाकी कोई इतना फर्क नहीं पड़ता है। Next is question number, sorry example number five, choose the correct option and justify your choice. Correct option को चूज करना है और आपकी चॉइस जो है उसको जस्टिफाई करना है। सबसे पहले हमें दिया हुआ है two tan square tan thirty degree divided by one minus tan square thirty degree. तो आपका ऑप्शन कौन सा बनेगा, ए बी सी या डी। तो आपने क्या करना है, टेन थर्टी डिग्री पुट करना है, that is one by under root three. फिर वन बाई अंडर रूट थ्री का स्क्वायर कर देना है तो वन बाई थ्री बन जाएगा। इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास बनेगा under root three. Under root three क्या होता है, tan sixty degree. So example आपकी ऑप्शन नंबर सी जो है वो सही आएगी, ठीक है। उसके बाद में बात कर लेते हैं क्वेश्चंस की और क्वेश्चंस को डिस्कस कर लेते हैं। तो चलते हैं इनके सॉल्यूशंस पे। तो बच्चे पहला क्वेश्चन है हमारे पास, साइन ए माइनस बी आपको हाफ दिया हुआ है, कॉस ए प्लस बी आपको हाफ दिया हुआ है और ए प्लस बी आपका जीरो डिग्री से लेकर नाइन्टी डिग्री तक है और ए जो है वो बी से बड़ा है। आपने ए और बी का जो है वो मान निकालना है, ए और बी की वैल्यू निकालनी है, ठीक है। तो सबसे पहले हमें ए माइनस बी हाफ के बराबर दिया है। इस हाफ की साइन हाफ कब होता है, तीस डिग्री पे, साइन थर्टी डिग्री लिख दिया हमने। इस साइन से ये साइन कैंसिल किया, ए माइनस बी किसके बराबर आ गया, तीस डिग्री के। वैसे ही कॉस ए प्लस बी हमें हाफ दिया हुआ है, कॉस ए प्लस बी की वैल्यू हाफ कब होती है, साठ डिग्री पे। इस कॉस से ये कॉस कैंसिल किया, ए प्लस बी किसके बराबर आ गया, साठ डिग्री के। अब हमने क्या करना है, इक्वेशन नंबर वन और इक्वेशन नंबर टू को ऐड कर देना है। यहाँ से बी से बी खत्म हो जाएगा क्योंकि माइनस और प्लस का है ना, तो ऑपोजिट साइन है, खत्म हो गया। ये इधर thirty degree plus sixty degree is ninety degree, A plus A is two A, तो ए क्या हो गया नाइन्टी डिग्री बाय टू, ए की वैल्यू आ गई फोर्टी फाइव। अब आपने ये ए की वैल्यू इक्वेशन नंबर वन या इक्वेशन नंबर टू जिसमें आप मर्जी पुट कर दो, आपके पास बी आ जाएगा। तो हमने इक्वेशन नंबर वन में इसको पुट किया, ए माइनस बी कितना दिया हुआ है थर्टी डिग्री, ए की value 45 degree minus B is equals to 30 degree, B is equal to 45 degree minus 30 degree and B is equal to 15 degree. तो ए आ गया 45 और बी आ गया हमारा 15 degree. Next moving on to the question number 2, evaluate cos 45 degree divided by secant 30 degree plus cosecant 30 degree. तो cos 45 होता है 1 by under root two, secant 30 degree होता है 2 बाई अंडर रूट थ्री और कोसीकेंट 30 डिग्री होता है 2। अब यहाँ पे देखो क्या है, हमने यहाँ पे ये सारी की सारी जो वैल्यूज़ हैं ये हमने इसके अंदर पुट कर दी, तो बन गया 1 by under root two multiply 1 divided by two under root three plus two by one. अब नीचे इसका एलसीएम ले लो, अंडर रूट थ्री इसका एलसीएम आ जाएगा इस वाले का, ठीक है। इसको सॉल्व किया तो ऊपर क्या आएगा, two multiply one plus two into under root three divided by two into, uh, three under root three into one. तो ये अंडर रूट थ्री इंटू वन ऊपर चला जाएगा, ऊपर ले आए, यहाँ तक इस स्टेप तक पहुँच गए हम, ठीक है। अब 1 by under root three multiply under root three divided by two plus under root three क्या बन गया। अब इसको इससे मल्टीप्लाई किया तो 1 इंटू अंडर रूट थ्री और इसको इधर मल्टीप्लाई किया तो two into two plus multiply one plus under root three यहाँ तक बने। उसके बाद में देखिए under root three divided by two under root three one plus three बन गया, ठीक है। अब यहाँ से हमने क्या किया, इसको 3 को बस इधर ही लेके आए, आपने लेके आना तो ले आओ, अदरवाइज कोई ज़रूरी नहीं है। उसके बाद में हमने रैशनलाइज कर दिया। रैशनलाइज कैसे करते हैं, जो ये होता है ना, तो इस अगर ये प्लस का है तो आपने क्या करना होता है, मल्टीप्लाई और डिवाइड करना होता है माइनस से। अगर ये माइनस का होता है तो हम मल्टीप्लाई और डिवाइड करते हैं प्लस से। इसका साइन चेंज करके करना होता है ये वाला, ठीक है। अब हमारे पास प्लस का है तो रैशनलाइज करने का मतलब क्या है, न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों को अंडर रूट थ्री माइनस वन से हम मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। अब यहाँ से देख के आपको कुछ पता लग रहा होगा, that is A plus B और A minus B which is equals to A square minus B square. A कौन है, अंडर रूट थ्री, बी कौन है, 1, तो अंडर रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर, यहाँ तक पहुँच गए बच्चे। फिर अंडर रूट थ्री को अंडर रूट थ्री से किया 3 आ गया, और अंडर रूट थ्री को माइनस वन से किया तो माइनस अंडर रूट थ्री आ गया। तो 3 minus under root three divided by two under root two और मल्टीप्लाई में तीन माइनस एक, तीन माइनस एक कितना हो गया, एक, दो, सॉरी। तो ये as it is two under root two multiply by two. अब हमने न्यूमिनेटर और डिनोमिनेटर दोनों को अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई कर देना है। अंडर रूट टू से मल्टीप्लाई करोगे तो टू अंडर रूट टू क्या हो गया, under root two under root two two बन जाएगा, तो फोर इंटू टू, ये three into under root two minus under root three into under root two, तो अंडर रूट थ्री और अंडर रूट टू मल्टीप्लाई होंगे तो अंडर रूट सिक्स बनेगा, ये एज इट इज और फोर इंटू टू इज एट, तो आपका आंसर क्या आ गया, under root three under root two minus under root six divided by eight, ठीक है। Next moving on to the third question, evaluate करना है आपने two tan square forty five degree plus cos square thirty degree minus sine square sixty degree. तो हमें पता है tan square forty five degree one होता है, कॉस थर्टी डिग्री हमारे पास अंडर रूट थ्री बाई टू होता है और साइन थर्टी डिग्री भी अंडर रूट थ्री बाई टू होता है। सारी वैल्यू यहाँ पे रख दो, सॉल्व करोगे आपके पास आंसर आ जाएगा 2, ठीक है।
उसके बाद में last question, question number 4, choose the correct option and justify your choice. 2 tan 30 degree divided by 1 plus tan square 30 degree. तो आपके ऑप्शन है sine sixty, uh, 60 degree, cos 60 degree, tan 60 degree या साइन 30 डिग्री। तो हमें सबसे पहले तो ये पता है कि tan 30 degree 1 by under root 3 होता है, तो ये हमने इस वाले के अंदर पुट कर देना है। पुट करके हमने इसको सॉल्व किया। सॉल्व करने के बाद में हमारे पास बना, इसका नीचे एलसीएम ले लेना, सॉल्व करोगे आपके पास बनेगा 2 under root 3 divided by 4 by 3। अब ये 4 बाई 3 क्या करोगे, जब ऊपर ये अब डिवाइड हो रहा है तो इसका उल्टा कर दोगे तो ये ऊपर जाके मल्टीप्लाई हो जाएगा 3 बाई 4, ठीक है। अब हमने 3 को लिख दिया अंडर रूट 3 और under root 3, under root 3 into under root 3 3 होता है, तो हमने इसको भाग बांट के लिख दिया। तो इस अंडर रूट 3 से ये अंडर रूट 3 कट कर दिया, इस 2 से ये 4 कट कर दिया 2, तो क्या बना under root 3 by 2। Under root 3 by 2 कौन है, साइन 60 डिग्री। तो और option A is correct, that is answer is sine 60 degree. So हमारा since sine 60 degree is under root 3 by 2, hence option A is correct, ठीक है। तो इसी के साथ हमारे चार क्वेश्चन यहाँ पे पूरे होते हैं। आप इसको यहाँ से देख लें एक बार, उसके बाद में मैं बाकी दिखा देती हूँ आपको। ये रहा बाकी का पार्ट इस क्वेश्चन का, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 3 पे बात करते हैं। ये रहा क्वेश्चन नंबर 3। Next moving on to the question number 2। तो ये हाफ पार्ट है, ये थोड़ा सा बड़ा है, ये उसका आधा। Next part is this and ये बाकी, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 1 पे चलते हैं। ये क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट है और ये बाकी का पार्ट, ठीक है। सो इसी के साथ हमारी वर्कशीट यहाँ पे ख़त्म होती है।